जो ऑपरेटिव पोर्षा ने कोर्ट के ओर्डर का वो मैं बता रहा हूं कि F.A.F.O. जो है उनकी डिस्मिस कर दी और पूजा पे कोई रोप नहीं पूजा नियमेत रूप से चलती रही है आज मानी इलाबाद हाई कोर्ट ने जो अंजुमन इंतजामिया की दोनों जिसमें उन्होंने 17 जनवरी को चैलेंज किया था और 31 जनवरी को चैलेंज किया था आज वो दोनों याचिकाए मानी इलाबाद हाई कोर्ट ने डिस्मिस कर दी है जो पूजा वहाँ पे चल रही है वो नियमेत रूप से चलती रही है तो उस केस की हिस्ट्री है वो एक बह परिवार बराबर नवेंबर डिसमबर 1993 तक वहाँ पूजा पार्ट करता चला रहा था उसके काफी एविडेंसेज और प्रूफ समने कोर्ट के सामने दाखिल किया थे इसलिए मुझे लगता है इसलिए आज मानी नहीं ने ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद एक वैल र जिसमें उन्होंने 17 जन्वरी को चैलेंज किया था और 31 जन्वरी को चैलेंज किया था आज वो दोनों याजिकाय माननी इलावाद हाई कोट ने डिसमिस कर दी है तो इसका आर्थ यह है इसका निशकर्श है कि जो पूजा वहाँ पर चल रही है वो नियमेत रूप से चलती फिरसारों का और व्यास की पूजा के लिए लगातारिया रोकी मांग कर रहे है तो क्यों अखिर मुस्लिम पक्षकार देखि persecuted bisher शामने 5 Πρχस में 3 की 7 strict पावर है जहां पे कोड़त अगर कोई चीज मिस हो गई और में तो उसको क्लैरिफाई कर सकती फर्दर और से और साथे साथ जो उस केस की हिस्ट्री है वह बहुत ही चेकर्ड हिस्ट्री है कि व्यास परिवार बराबर नवेंबर डिसमबर 1993 तक वहाँ पूजा पार्ट करता चला रहा था उसके काफी एविडेंसे और प्रूफ समने कोर्ट के सामने दाखिल किये थे इसलिए मुझे लगता है इसलिए आज मानी नियाले ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद एक वैल रिजन जैज्मेंट दिया है जिससे अंजवन करेगा तो उसको पढ़ेंगे उसके बाद आपको बता रहा हूं कि अनकी डिस्मिस कर दी और पूजा पर कोई रोख नहीं पूजा नियमित रूप से चलती रहेगी झाले बाद पूजा निया जिससे अंजवन पूजा रहेगी